दोस्तो नमस्कार वस्वागत आज हम बात करते हैं पेट के दर्द पर दोस्तो पेट का दर्द कई तरीके से हो सकता है यह आपको आगे बताएंगे जब पेट दर्द होता है तो दोस्तो न तो कुछ खाया जाता है नहीं पिया जाता है और आराम करने जाओगे न आराम किया जाएगा अगर आपको काफी लंबे समय से पेट में दर्द है हो सकता है को कोई अंदरूनी जखम हो या घाब हो उससे आप किसी अच्छे नजदी की डॉक्टर या ऑस्पीटल में अच्छे से चेक कराकर अपना इलाज कराएं अचानक से कोई दर्द उठाए और गैस का भी ह हो सकता है या फिर आपने कुछ ऐसा खा लिया जिसकी वज़े से अचानक गैस बन करके पेट में दर्द होने लगा है तो दोस्तों इसे ठीक करने के गरेलू नुक्से भी हैं और आपको तुरंत आराम भी मिल जाएगा जैसे नीवू और काला नमक आप पानी में मिक्स करके पीएंगे तो आपको 5-10 मिनट में गैस के दर्द में तुरंत आराम मिल जाएगा या फिर एक चमच खाने का सोड़ा जो हता है पानी के साथ मिक्स करके पीएंगे तो 5 मिनट के अंदर आपको आराम मिल जाएगा दोस्तों ये सब करने के बाद भी आपको आराम नहीं मिलता तो एक बार अपनी नाभी जरूर चेक कराएं, हो सकता है आपके नले भर गए हो, यानि कि अंदरुनी सूजन आ जाती है पेट में, यदि आप कोई बजन एक साथ उठालो, या उंचे नीचे पर आपका पैर रग्या हो, तो क्या है नाभी अपनी जगह से हट जाती है, तब अंदर सूजन आ जाती है, सूजन की बज़े से भी आपको पेट में दर्द हो सकता है, इसके लिए आपको क्या करना है, सुबह सुबह पेट की गुनगुने पानी से सिकाई करें, और नाभी में थोड़ी सी हींग रखें, जिससे गैस पास हो जाएगी, और नाभी जो है अ आपको पता ना लगे, ना भी ठीक नहीं हो पा रही है, पेट दर्द हो रहा है, तो हमसे भी आप संपर्क कर सकते हैं, दोस्तों आज के लिए मैं अपनी वीडियो यहीं वराम देता हूं, आशा करता हूं, कि मेरे द्वारा दीगी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, यदि आपको अच्छी लगी है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वर सेयर करें, ऐसी ही वीडियो में आपके लिए और लाता रहूंगा, तो कल फिर मिलेंगे, तो सभी साथ में बोलेंगे, जैए श्री श्याम, ओम नमस्षिवा, जैए भोलेनात।